लाइन ना मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन यह कब कराना चाहिए पांच हजार दस हजार पंदरह हजार बीस हजार कर दिया है ये होगा ख्लियर 10,000, 20,000, 30,000, 40,000 के तो इस्ट्रमेंट लस्टर के ऊपर लाइन ब्लिंक करने लगे जा अलो एवरीवन, वेलकम टो लिविंग ड्रीम्स जहां सबने होते हैं सच वर भी लिवार ड्रीम्स अगरे जाना द्राइब कर दोड़ए वेरी ब्यूटिफुल दे याँ परे मस्त वाली बारिश हए अज दुपिर को पता है और भारिश के साथ हल्की सी आलस भी आती है तो यार मैंको दुपैर को एक काम के लिए जाना था कौनसा काम मैं आपको आगे जाके बताता हूम तो फाइनली अब जाके मैंने बजहें शाम के सवाजार और मैंने जैसे जैसे करके थोड़ी सी हिम्मद जुटा ही मैंने का बाहर निकल तो यह काम निपटाते हैं वरना तो इतनी आलस आ रही थी ऐसा है अब कौन सा काम मैं आपको थोड़ी देर में बताता हूं शायद आपन लिया कैप्शन के अंदर देखी लिया होगा बट कुछ-कुछ इंपोर्टन चीजे है जो हम लोग 5,000-10,000 किलोमेटर के उपर गाड़ी में क्या-क्या कराना चे तो इंप्रोव दी लॉंग जीटिविटी ओफ यॉर टाइयर्स येस तो उसके बारे में कुछ-कुछ चीज वाले घर के आसपास तो बहुत सारे हैं बट वहां पे क्यों वह भी में आपको वहां पहुंच के दिखा हूंगा बट यार बारिश की ड्राइव एंजॉय करते हैं चलते हैं टायर्स ट्रैक्स भी बोलो थार लेने का ये एक फाइदा तो है यू दो भी आपको वर्यावाट वाटर लॉग इन दे सुट इस्टी शूइल पता है मतलब मैं बहुत सारे लोगों से कम्प्लेंट सुनी है के बारिश में वो लोग गाडी नहीं निकालते है या फिर कहीं पर वाटर लॉगिंग होता है तो थे फेस अलोट अप इस्यूज बट आप आप इस्योज बट आप इस्यूज बट यह वेरी फॉर्चनेट इन दोस सर्कम्स्तान्सेज जादा फिकर करने के ज़रति नहीं थिखें पानी दिखें डाल दो भाई पानी में से निकालने का मजा है ना एक्सेप्शन तो यह हम लोग पॉँच चुके टायर ट्रैक्स में यहां पर गाड़ी का काम शुरू करा दिया है तो मुझे अर्मी पूर स्टेप्स के अंदर मैं गाड़ी का काम करा हूँगा वन तू तू वो क्या क्या है वो मैं आपको वीडियो की एंड में मैं आपको कंफ्लूड करके पूरा बताऊंगा तो आप लास्ट तक वीडियो ज़रूर देखना बट इसी के साथ हम लोग गाड़ी का काम स्टाड करते हैं हमारा फर्स स्टेप रहेगा कि चारो चार वील को फोल के बैल स्टाड करते हैं जैसे मैं ने आपको पहले बताया कि मैं टायर ट्रैक्स में आता हूं क्यों यह विकॉस अफ दिस अलाइनमेंट मशीन दैट थे हाव दर इस स्पिशालिटी अबाउट इस मशीन वो क्या है वो जब हमारी गाड़ी अलाइनमेंट के लिए जाएगी तब मै बताता हूं अलाइनमेंट मेंट की स्टेप नंबर थ्री यार मैं है ना बड़ा स्पिनी की इंसान हूं तो मैं कभी भी ऐसा करता हूं तो आई एंशॉर के मैं चॉक से टायर पे लिखते हूं तो यह वाला टायर जाएगा फ्रेंट राइट में यह वाला टायर जाएगा फ्रेंट लेफ्ट में और यह वाला रियर लेफ्ट में अब यह टायर खुल के जा रहा है बैलेंसिंग के लिए यह आपका चौक कर दो यह 70 से उपर नहीं होना चाहिए ना 70 के अंदर ही रहना चाहिए ना 90 के अंदर ओके और यहां पर 30 ग्राम एड करना है करना होता यह है तो कि यह यहां पर 20 ग्राम में अधिकर एड अरे इसके बाद यह पूरा जीरो-zी LIVE हो जाएगा रहे जब तक जीरो-zero नहीं होजा तब तक वो पूरा टायर बालन्स करना होता है, ये ओके हो गया एड इसी के तरह हमारे तीन ओर टायर बालन्स हो गया सेकंड टायर में 15 ग्राम लग रहा है और अब ये हो जाएगा जीरो-जीरो जीकि पंद्रा ग्राम नहीं टायर कर दिया है, येस ये हो गया ख्लियर, बाकी के दो टायर बच है, तो यहां पर हमारे चारो-चार वील्स का बैलन्सिंग हो चुका है, एक टायर में 15 ग्राम गया, दूसरे में 20 गया, दूसरे में 30 गया, और एक पर 60 गया, तो एक ही टायर के अंदर ज्यादा वेट गया, अब सेकंड स्ट क्या ह होगा, तो जब भी आप टायर रोटेट करते हो ना, पर इसके अंदर तो टीपीमस है, तो टीपीमस को कौन सा, कैसे पता चलेगा, कि हमने कौन सा टायर कहां पे लगाया, तो वो रेक्टिफाई करने के लिए, हम एक बद इसका टीपीमस रिसेट करना होता है, मैं दिखाता करना है, सिर्फ इग्नेशन ओन करना है, और जैसे गाड़ी ने यह वाला नॉइस दिया, उसका मदलब कि अब उसका कैलिब्रेशन शूरू हो चुका है, मैं आपको स्क्रीन पे दिखाता हूँ कैसे वह, तो अभी यह, प्रंट लेफ टायर का रीडिंग ले रहा है, उसमें जैसे थोड़ी सी हवा निकालेंगे, तो उसको पता चल जाएगा कि यह वाला टायर फ्रंट लेट का है, तो यहां पे इसने फ्रंट लेफ टायर की लर्निंग लेना शुरू कर दिया है, परिया यहां से हवा निकाल रहे है, और जैसे ही एक बीब बजेगा, मतलब इसको प प्रंट लेफ्ट का लेंड आ गया, वैसे यहां पे आ गया कि अब प्रंट राइट का टायर यह लर्न कर रहा है, और यहां पे इंस्रुमेंट लस्टर के ऊपर टीपेमस की लाइन अमेशा प्लिंक कर देगी, जब तक पूरा कैलिब्रेशन हो नहीं जाता, तो यह हो गया ह अब राइट अन साइड का जालिया कि यह फ्रेंट राइट टायर का पता चल गया, अब रियर राइट का, इसी तरह से पाँचों पाँच टायर करेंगे, और उसके बाद यह होता है पूरा टायर का प्रोस्स जिस्ते के गाडी को पता चलता है कि हौन सा टायर कहां पे लगा है, जब भी आप तो यह भी लर्न करना पड़ता है इसी के साथ हमारा टीपी एमेस हो चुका है यह देखो स्क्रीन से वह चला गया एंड टीपी एमेस ने लर्न कर लिया कि कौन सा टायर कहां पर लगा है तो वी आ ड़न विट टायर कालिब्रेशन बस अब लास्ट अब बचा है यह के लिए तो जैसे मैं आपको बता रहा था यहाँ पर आने का स्पेशल रीजन क्या है यहाँ बिकॉज भी हवन एक्सपेंसिव मशीन एक्सपेंसिव मशीन एजन हाव तो अगर आप यहाँ पर देख रहे हो ना तो यह जो अलाइनमेंट का जो मशीन है ना इसका जो टायर के अंदर सेंसर लगता है वो हमारा लग रहा है टायर के उपर जबके अगर आप नॉर्मली कहीं पर अलाइनमें बैलेंसिंग कराते हो ना तो वह यू करके हुक से अलॉई के उपर बैठता है यार रिखतो मैं आती है and apart from that यह अलोई वील्स को डामेज नहीं करते है तो that is the reason कि I always choose a place जहाँ पे इन लोगों के पास हैसे machines हो जो सीधे टायर के उपर लगे ना कि अलोई वील्स के उपर secondary अगर आप MRF की कोई भी authorized dealership के उपर जाते हो तो वहाँ पर they always have these expensive machines so that is the whole and sold region के मैं यहाँ पर क्यों करा रहा हूँ अब कौन-कौन सी चीज़े करी वह मैं summarize करके last में include करता हूँ इसका significance क्या है और कितने km पर कराना होता है वह मैं last में बता पर हूँ सबसे पहले हमारा last stage alignment निपताते है अब कर दो यहां पर जैसे आपको दिख रहा है तीन में प्रेंट तब से उपर यह है अब यह है क्यांबर और यह है कास्टर एंड यह है तो तो वह यहां से हींचे सेट कर रहा है इसे बता चले है अब यह कैंबर कैसरो तो क्या है को मैं आपको लास को बता रहा हूं वाइल समराइजिंग एंटार भी आप लुग को स्टेप पूरा समझ में आ गया होगा कि अमने कौन-कौन सी चीजे कर रही जस्ट पर बेटर अंडरस्टेंग में इन चीजों को चार सेक्शन के अंदर डिफ्रेंशियेट करके आपके बताता हूं तो सबसे पहले हमने चारो चार वील का बैलेंसिंग कराया चारो चार वील का बैलनसिंग होने के बाद हमने टायर रोटेशन किया X में उसके बाद हमने TPMS का कैलिबरेशन किया टायर प्रेशर मॉनिटरिंग सिस्टम का ताकि TPMS को पता चले कि कौन सा टायर कहां पे लगा है और उसके बाद 4 हम लोगों ने जो किया दाट वर्स हमने आगे की वील का अलाइनमेंट करवाया नव अलाइनमेंट के अंदर देर थ्री इंपॉर्टन तिंग्स एक होता है कैस्टर वाला मॉमेंट होता है दूसरा होता है कैंबर कैंबर इस दिस एंदें थर्ड इस टो तो यह इस तरह से आपकी गाड़ी के टायर घिसते हैं राइट तो इनका सेटिंग करना बहुत ज़रूरी होता है अगर जैसे अगर आपके टायर का अलाइनमेंट ऐसा है तो आपको यह वाले टायर का अंदर का साइट ज्यादा घिसेगा अगर वह वैसा है तो इसके बाहर का साइट ज्यादा किसेगा similarly this is how your wheel should be aligned now most important question यह कब कराना चाहिए so in every 5000 km आपको alignment कराना चाहिए and every 10,000 km आपको balancing alignment और टायर रोटेशन करना चाहिए again 5000 पे alignment every 5000 like 5000, 10,000, 15,000, 20,000 के आपको alignment करवाना है और every 10,000 km के अंदर आपको alignment balancing और टायर रोटेशन कराना है like 10,000, 20,000, 30,000, 40,000 के उपर simple example दो आपको तो हमारे गुरू विकास दयाल का अभी उन्होंने फॉर्चनर में टायर चेंज करा है 32 या 35,000 पे उनके टायर किजगे और उनको चेंज कराने पड़ है so that is because कि उनका alignment time पे नहीं हुआ था और alignment सही नहीं था अगर आप इसी छोट इसी चीदे को ध्यान रखोगे तो यार आपकी गाड़ी बहुत सही चलेगी टायर अगर टायर के यह informative वीडियो पूरा अच्छा लगा हो अगर आपको अच्छा लगा तो प्लीज दो लाइक दो वीडियो सब्स्क्राइब को दे चैनल दू कमेंट यो थाट्स विलो इन दे कमेंट सेक्शन और तब तक के लिए living dreams जहां सबने होते हैं सच live your dreams